फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Examzest में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूपी एएसआई और एसआई की जो वैकेंसी थी और जो वैकेंसी ये कंडक्ट करा रहे हैं, तो Document Verification के बाद आपके डॉक्यूमेंट्स अगर नकली पाए जाते हैं तो आप पर क्या-क्या कार्रवाई की जा सकती है और आपको इससे क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं, ये इन्होंने एक ऑफिशियल नोटिस जो है जारी किया है। और वीडियो में हम यूपीएसआई का रिजल्ट है आप तक आपका कब तक आ सकता है उसके बारे में भी बात करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं वो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, बोर्ड द्वारा आयोजित की जाने वाली भर्ती परीक्षाओं में फर्जी प्रमाण पत्र प्रयोग किए जाने के संबंध में सूचना, यानी कि जिन भी कैंडिडेट के जो Document हैं वो फर्जी हैं उसके बारे में इसके, इस नोटिस के अंदर सूचना दी, दी गई है। इसमें आप देख सकते हैं, बोर्ड द्वारा उत्तर प्रदेश पुलिस उप निरीक्षक गोपनीयता, यानी कि ये एएसआई के बारे में बात कर रहे हैं, जो एएसआई की अभी अभी रिजल्ट आया है उसके बारे में बात की जा रही है। सीधी भर्ती 2020 के लिए मार्च 2021 में विज्ञापन जारी कर अभ्यर्थियों को ऑनलाइन आवेदन के लिए ये बताया गया है कि आपका जो एग्ज़ाम था वो ऑनलाइन हुआ था और कब कब हुआ था, भर्ती कब निकाली गई थी। हमारे लिए जो इम्पोर्टेंट है वो सेकंड वाला पैरा हमारे लिए इम्पोर्टेंट है, हम उसी को देखते हैं। इसके अंदर आप देख सकते हैं कि ऐसी शिकायतें प्राप्त हुई हैं। ऊपर देख लेते हैं कैसी शिकायतें प्राप्त हुई हैं। इसके अंदर लिखा है कि विज्ञापन के अनुसार, विज्ञापन के अनुसार पदों के सापेक्ष आवेदन के लिए भारत में विधि द्वारा स्थापित विश्वविद्यालयों ने स्नातक उपाधि या सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त समकक्ष अर्हता के साथ भारत सरकार के राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक एवं सूचना प्रौद्योगिकी संस्था से कंप्यूटर में ओ लेवल की परीक्षा उत्तीर्ण करना अथवा सरकार द्वारा अपने समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई अर्हता धारित करना आवश्यक है। यानी कि इन्होंने कहा है कि जो आपका ओ लेवल का सर्टिफिकेट होना चाहिए वो आपका किसी सरकारी संस्थान से होना चाहिए, ये इन्होंने लिख दिया है इसके अंदर। और सेकंड में देखते हैं, ऐसी शिकायतें प्राप्त हुई हैं कि उत्तर प्रदेश में कुछ संस्था मुख्य रूप से पश्चिमी उत्तर प्रदेश के जिले व कतिपय अन्य संस्था जो मान्यता प्राप्त नहीं है, इन पदे हेतु फर्जी प्रमाण पत्र, डिग्री, डिप्लोमा जारी कर रही हैं। यानी कि कुछ जो संस्था हैं वो गवर्नमेंट से एफिलिएटिव मान्यता प्राप्त नहीं है, लेकिन फिर भी वो ओ लेवल का जो सर्टिफिकेट है जो कि एएसआई के लिए मांगा गया था, उसके लिए फर्जी Document को जो है वो दे रही है। आगे देख लेते हैं। अतः अभ्यर्थियों को सतर्क किया जाता है कि विधि द्वारा मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान से इतर आदि इतर यदि किसी अभ्यर्थियों का प्रमाण पत्र फर्जी पाया जाता है तो उस अभ्यर्थी का इस भर्ती हेतु कैंडिडेट है अभ्यर्थी निरस्त कर दिया जाएगा। यानी कि ये कर दिया जाएगा कि अगर उसका नकली माना गया, यानी कि नकली निकला, तो वो इस भर्ती का कैंडिडेट फिर नहीं रहेगा, वो वहीं से उसका जो सफ़र है ख़त्म हो जाएगा। यानी कि उसकी आगे नंबर चाहे उसके 400 में से 400 हो, वो काउंट नहीं किया जाएगा, वो वहीं से बाहर निकाल दिया जाएगा। आगे लिखा हुआ है जाने की कार्रवाई की जाएगी, यानी कि उसको निरस्त करने की कार्रवाई की जाएगी तथा अभ्यर्थी व संस्था के विरुद्ध, यानी कि जिस संस्था ने उसका जो सर्टिफिकेट है वो लेवल का वो जारी किया होगा या और भी जो उसके Document होंगे, जैसे कि ग्रेजुएशन का या टेंथ का या जो भी उसके वेरिफिकेशन के लिए Document जाएंगे, अगर वो कोई भी आपके नकली पाए जाते हैं तो विरुद्ध, उसके विरुद्ध कानूनी कार्रवाई भी की जा सकती है। यानी कि इन्होंने साफ कह दिया है कि अगर आपके जो Document हैं वो आपके नकली पाए गए तो आपको एक तो परीक्षा से निकाल दिया जाएगा और आपका जो कार्रवाई होगी नकली Document पेश करने के जुर्म में जो भी धाराएं आप पर लगेंगी वो भी आप पर लगाई जाएंगी और आपके साथ साथ जिस संस्था से आपने वो मान्यता प्राप्त सर्टिफिकेट जो नकली माना गया है उसको लिया होगा उस संस्था पर भी आपकी कार्रवाई की जाएगी। तो जो UPASI और एसआई जिसके अंदर आपके तेरह सौ उन्नीस उनतीस पद थे उसके बारे में ये जानकारी आई है। अब मैं बात कर लेता हूँ UPSI के रिजल्ट के बारे में। तो UPSI का रिजल्ट बता नहीं सकते कि कब आए, क्योंकि डिपार्टमेंट भी आंखें बंद करके बैठा हुआ है। ट्विटर कैंपेन लगातार हो रहा है, लेकिन डिपार्टमेंट ने भी कोई डेट जारी नहीं की है UPSI के रिजल्ट के या रिवाइज्ड आंसर की के बारे में। तो कुछ भी कहना अभी ठीक नहीं होगा, क्योंकि रिजल्ट आपका कब आएगा ये पता नहीं है किसी को भी। तो UPSI के रिजल्ट के बारे में बात ना ही की जाए तो ही ठीक है, क्योंकि सबके जो प्रिडिक्शन थी वो गलत हो चुकी हैं। तो मैं अब और प्रिडिक्शन करके जो कैंडिडेट हैं, जो कैंडिडेट मेरे चैनल से जुड़े हुए हैं, उनको निराश नहीं करना चाहता। मैं आपको बता देता हूं कि रिजल्ट के बारे में रिज़ल्ट के बारे में अभी कुछ भी नहीं पता कि रिज़ल्ट आपका कब आएगा। अब मैं आपसे बोल दूँ दस को आएगा या पंद्रह को आएगा या अट्ठाईस को आएगा, तो ऐसा मैं फर्जी न्यूज़ आपको नहीं दे सकता। इसलिए मैं आपको बता देता हूँ यूपीएसआई के रिज़ल्ट के बारे में अभी तक मुझे कुछ नहीं पता। जैसे ही मुझे आप पता चलता है मैं वीडियो आपको बना दूंगा कि आपका रिज़ल्ट जो है जब तक आ सकता है। इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप तक अभी आप अभी चैनल के साथ नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। Thank you.